समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने आज मिर्जापुर की छानबे सीट पर होने वाले उपचुनाव को लेकर चर्चा की। पार्टी के किस कैंडिडेट को टिकट देना है, इस पर मंथन हुआ। तीन नाम पर चर्चा हुई है, जिसमें सबसे पहला नाम पूर्व विधायक कालीचरण सोनकर का है, इसके अलावा कीर्ति कोल का है, इसके अलावा समाजवादी पार्टी के मिर्जापुर जनपद के जिलाध्यक्ष देवी प्रसाद चौधरी का भी नाम है। ये सीट भारतीय जनता पार्टी ने अपने सहयोगी दल अपना दल सोनेलाल पटेल के प्रत्याशी राहुल को दी थी। राहुल ने वहां से जीत भी हासिल की थी। राहुल कोल का निधन होने के बाद से ये सीट खाली है और अब उनकी पत्नी रिंकी कोल का भी नाम चर्चा में चल रहा है। सूत्रों का कहना है कि रिंकी कोल से समाजवादी पार्टी के कई नेताओं ने संपर्क भी किया है। चार पांच नामों में जल्द ही एक नाम की घोषणा अखिलेश यादव करेंगे और वो नाम जो भी होगा उसके लिए सारे कार्यकर्ताओं से कहा गया है कि वो इलाके में जाके, क्षेत्र में जाके अपने प्रत्याशी को जिताने के लिए आज ही से जुट जाएं। कैमरा सहयोगी हरिओम के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।